Find the residue of a function f z. अब ये रेजिड्यू वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया कुछ? आपको दो चैप्टर पढ़ा रखे मैंने, एक chapter number 36 complex analysis first part और एक chapter number 40 complex analysis second part. जिसके फर्स्ट पार्ट में यानी कि चैप्टर 36 में अपने complex analysis के अंदर अपने रियल एनालिटिक फंक्शन पढ़ा है, एनालिटिक फंक्शन पढ़ा है। और चैप्टर 40 में अपने पढ़ा है सिंगुलरिटीज का कॉन्सेप्ट। सिंगुलरिटीज क्या होते हैं? वो पॉइंट्स होते हैं जिस पर फंक्शन एनालिटिक नहीं होता है, जैसे pole हो गया, असेंशियल, हाँ, नॉन असेंशियल्स, है ना, इस प्रकार की चीज़ें हमने पढ़ी हैं। तो अब ये आपसे रेजिड्यू जानना चाह रहा है। अब ये चीज़ें कैसे होंगी देखिए, इस पर कैसे काम करेंगे अपन। एक रिमूवल singularity भी कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा था, वो चीज़ अलग होती है, लेकिन यहाँ पर जब रेजिड्यू का कॉन्सेप्ट होता है तो अपने को pole को पकड़ना होता है, और pole कहाँ होता है? एक तरीके singular point होता है। और pole निकालने का शॉर्टकट मैंने आपको सिखाया हुआ था। ये जो डिनोमिनेटर होता है ना, इस डिनोमिनेटर को इक्वल टू जीरो रख दो दोस्त, क्योंकि आप देख पा रहे हैं फंक्शन इस यहाँ पर टू रख देंगे, z is equal to two, तो डिफाइंड नहीं होगा। तो जहां पर फंक्शन डिफाइंड नहीं हो रहा वहां पर फंक्शन एनालिटिक नहीं है, वो singular point है। It means वो pole का काम करेगा। यहाँ पर यहाँ से माइनस वन पर डिफाइंड नहीं है, तो pole मिल जाएंगे अपने को, और pole की मदद से अपन रेजिड्यू निकाल लेंगे। और pole का अपना ऑर्डर भी होता है। तो पहले मैं आपको pole निकालता हूँ, फिर इसका शॉर्टकट भी बताऊंगा कैसे फटाफट आंसर करना है। तो pole निकालने के लिए अपन डिनोमिनेटर है ना ये, इसको इक्वल टू जीरो रखेंगे। अगर ये कॉन्सेप्ट पढ़ रखा है आपने तो आप मेरी बात तुरंत समझ जाएंगे दोस्त। और मैंने पढ़ा रखा है, डिटेल में पढ़ा रखा है, एक एक पॉइंट्स को, एक एक singularity को पढ़ा रखा है आपको। यहां पर चलिए देखिए, z minus two और z plus one की whole power three is equal to zero, इसको इक्वल टू जीरो रख देंगे, यहां से पोल्स निकल जाएंगे, मतलब singular पॉइंट्स आ जाएंगे। तो यहां से तो आएगा z is equal to two और यहां से आएगा z is equal to minus, power में तीन है ना तो तीन आएंगे, तो मतलब माइनस वन माइनस वन और माइनस वन। तो कहने का मतलब pole तो दो ही आए हैं, एक तो आया z is equal to two, एक तो ये आया z is equal to two वाला, हाँ, और एक आया z is equal to minus one. अब इन pole के अपने अपने ऑर्डर हैं। देखो ये pole z is equal to two एक बार आ रहा है, दो एक बार आ रहा है ना, तो इसका ऑर्डर कितना हो गया मेरे दोस्त, pole ऑफ ऑर्डर वन, ये ऑर्डर वन हो गया। ये माइनस वन तीन बार आया, तीन बार रिपीट हो रहा है ना, तो इसका ऑर्डर हो गया दोस्त तीन। ये ऑर्डर का भी खास रोल है। ये बेसिक जानकारी अपन ने इकट्ठी कर ली। अब अपन चलते हैं कॉन्सेप्ट की तरफ। जो शॉर्टकट अपन लगाएंगे वो शॉर्टकट पता है क्या है? रेजिड्यू ऑफ एफ जेड निकालने का फॉर्मूला दोस्त, limit limit z approaches to z naught. ये जेड नॉट पता क्या होता है? जेड नॉट singular point होता है, जैसे यहां पर ये टू है, माइनस वन है, one upon m minus one factorial. याद आ रहा है फॉर्मूला, सिखाया था ना आपको। D m minus one divided by d z m minus one z minus z naught की पावर एम और एफ जेड, that's it. ये वाला फॉर्मूला होता है दोस्त।
ये m क्या होता है, ऑर्डर ऑफ द pole. तो अपने पास देखिए दो pole आए हैं, अपन इस इसी फॉर्मूले पे दो बार काम करेंगे दोस्त, एक बार इस pole के लिए, एक बार इस pole के लिए। तो पहले बार इस बार इसके लिए काम करते हैं, z is equal to two के लिए। तो z is equal to two के लिए क्या आता है, तो मतलब मैं फॉर्मूला बार बार नहीं लिखूंगा, एक बार इसके लिए काम इधर कर लेता हूं, एक बार इसके लिए काम इधर कर लेता हूं, आंसर मैच कर जाएगा। तो जब मैं z इक्वल टू टू के लिए काम कर रहा हूं तो देखिए मेरे ये ये यहां से क्या सॉल्यूशन आएगा, limit z approach to, z naught कौन है अपना यहाँ पर टू, करेक्ट। M की वैल्यू कितनी है, m होता है ऑर्डर ऑफ द pole, ये दो एक बार आया तो ऑर्डर वन है। तो दोस्त जब यहां पर देखिए, यहां तो z naught की वैल्यू टू रख दी, m कितना रखेंगे, m की वैल्यू वन है, तो one minus one zero, zero factorial one होता है, तो ये तो लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ वन रखेंगे, one minus one, one minus one, तो ये कहीं ना कहीं d की पावर जीरो, डी जेड जीरो, तो मतलब वन ही है ये, कि भाई किसी की पावर जीरो होती है वन ही होता है। तो अल्टीमेटली ये भी वन हो गया, ये भी वन हो गया, सीधा यहीं आ जाओ। तो z माइनस जेड नॉट कितना है टू, और पावर m, m कितना है वन, यहाँ पर m कितना है दोस्त वन है, और यहाँ पर m कितना है दोस्त थ्री है। आप समझ जाओगे ना, अब मुझे बार बार बताना नहीं पड़ेगा। ए ये लो, m यहाँ पर वन है और यहाँ पर m कितना है अपना थ्री है। M का मतलब ऑर्डर। हाँ जी, एफ जेड कितना है, ये रहा अपना एफ जेड, उठा के रख दो यहाँ पर, और z minus z plus one की होल पावर तीन। तो दोस्त z माइनस टू से z माइनस टू कट गया, z किसको अप्रोच कर रहा है टू को, तो जब यहाँ टू रखेंगे, two plus one three, three का स्क्वायर, सॉरी थ्री का क्यूब कितना होता है एक बटे सत्ताईस, तो वन बाई ट्वेंटी सेवन। तो एक रेजिड्यू तो अपना ये आ गया, देखो मिल रहा है एक बटे सत्ताईस यहाँ आ रहा है। अब इनमें ये ऑप्शन तो भैया मैच कर रहे हैं, है ना, ये ऑप्शन तो दोनों मैच कर गए। अभी इन दोनों में और फैसला कर लेते हैं कौन करेक्ट है। अब इधर आ जाते हैं, अब अपन ये वाला पॉइंट उठाते हैं, है ना। तो इधर देखिए क्या है, यही फॉर्मूला चलेगा, फॉर्मूला बार बार नहीं लिख रहा मैं, इस बार तो ये कर लिया, इधर करता हूँ। Limit z approach to minus one, pole कौन है माइनस वन है, one upon m minus one factorial, m की वैल्यू थ्री है, तीन में से एक हटाएंगे दो, दो फैक्टोरियल कितना होता है टू, तो one by two. D m की वैल्यू थ्री है, थ्री माइनस वन, तो डी स्क्वेयर अपॉन में डी जेड स्क्वेयर हो जाएगा यहाँ पर। और जेड माइनस जेड नोट कितना है, जेड नोट की वैल्यू कितनी है दोस्त माइनस वन, तो यहाँ रखेंगे माइनस वन, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, पावर में एम की वैल्यू कितनी है थ्री, एफ जेड कितना है one upon z minus two, और यहाँ पर आ जाएगा दोस्त जेड प्लस वन की होल पावर थ्री। अब देखिए इसको थोड़ा सिंपल बनाते हैं, ये इससे कट जाएगा, वन बाई टू अपने पास बाहर है, है ना। अब मैं एक बात बताइए दोस्त, d square d z square अपने पास इस क्वांटिटी का दो बार डेरिवेटिव करना है, तो एक बार डेरिवेटिव करने के लिए अपन लोग क्या करेंगे, इसको ऊपर लेकर आएंगे दोस्त, तो पावर माइनस वन हो जाएगी। अब इसका एक बार डेरिवेटिव करो, तो एक बार डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा, minus one divided by z minus two की पावर टू, ये इसका एक बार डेरिवेटिव आएगा। सिंपल वही वन अपॉन एक्स वाला derivative minus one upon x square होता है। अब इसका फिर से कर देंगे, जब इसका फिर से डेरिवेटिव करोगे ना दोस्त, मतलब एक बार फिर से सेकंड डेरिवेटिव करोगे तो हो जाएगा two upon z minus two की पावर थ्री। समझ जाओ जाओगे ना भाई, ऊपर माइनस टू हो जाएगा, पावर जाकर माइनस टू को उतारेंगे तो यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ये इसका सेकंड डेरिवेटिव है, ए ये क्या है, d by d z square है, इसका one upon z minus two का, इसका ए इसका इसका सेकंड डेरिवेटिव, हम्म यही तो आएगा two upon z minus two का होल पावर थ्री। तो कहने का मतलब ये है मेरे दोस्त, limit z approach to minus one, one by two, यहाँ पे सेकंड डेरिवेटिव करेंगे तो ये आया, तो टू तो ये आया ना, ये टू पर रखेंगे और नीचे कितना है जेड माइनस टू की होल पावर में कितनी है दोस्त, थ्री, टू से टू कट गया। जब जैसे ही यहाँ माइनस वन रखेंगे तो माइनस वन माइनस टू कितने हो जाएंगे, माइनस थ्री, तो माइनस थ्री का क्यूब कितना होता है, माइनस सत्ताईस, तो कहने का मतलब अपना आएगा एक बटे माइनस का सत्ताईस। तो एक तो ये आएगा दोस्त और एक ही आएगा, तो बताइए क्या आंसर है, option D is the right answer, option D is the right answer, है ना। ये तो देखिए माइनस एक सौ पच्चीस आ रहा है, गलत हो जाएंगे तो, है ना, ये तो गलत हो जाएंगे, तो option D is the right answer. Clear है, आगे बढ़ते हैं।